छठ पूजा का प्रारंभ कब से हुआ, इतिहास जानकर चौंक जाएंगे। छठ पूजा में सूर्यदेव और छठी मैया की पूजा विधि विधान से की जाती है। सूर्य की आराधना कब से प्रारंभ हुई, इसके बारे में कथाओं में बताया गया है। सतयुग में भगवान श्री राम, द्वापर में दानवीर कर्ण और पांच पांडवों की पत्नी द्रौपदी ने सूर्य की उपासना की थी। छठी मैया की पूजा से जुड़ी एक कथा राजा प्रियाबंदन की है। कथा के अनुसार राजा प्रियाबंदन निसंतान थे। उन्होंने महर्षि कश्यप से इसके बारे में बात की। तब महर्षि कश्यप ने संतान प्राप्ति के लिए यज्ञ करवाया। उस दौरान यज्ञ में आहुति के लिए बनाई गई खीर राजा प्रियाबंदन की पत्नी मलिन को खाने को दे दिया गया। यज्ञ के खीर के सेवन से रानी मलिन ने एक पुत्र को जन्म दिया, लेकिन वह मृत पैदा हुआ। राजा प्रियाबंदन मरे हुए पुत्र के शव को लेकर शमशान पहुंचे और पुत्र वियोग में अपना प्राण त्यागने लगे। उसी वक्त ब्रह्मा की मानस पुत्री देवसेना प्रकट हुई। उन्होंने राजा प्रियावंदन से कहा, मैं सृष्टि की मूल प्रवृत्ति के छठे अंश से उत्पन्न हुई हूँ, इसीलिए मेरा नाम षष्ठी भी है। तुम मेरी पूजा करो और लोगों में इसका प्रचार प्रसार करो। तब माता षष्ठी के कहे अनुसार राजा प्रियावंदन ने पुत्र की कामना से माता का व्रत विधि विधान से किया। उस दिन कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी थी। इसके फलस्वरूप राजा प्रियावंदन को पुत्र प्राप्त हुआ। जय हो छठी मैया की।